नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। 16 दिसंबर 2012 की वो काली रात आपको याद है ना, जब हैवानों ने निर्भया के साथ हैवानियत की सारी हदें पार कर दी थी। पूरा देश हिल गया था। एक बार फिर से दिल्ली हिली है, शर्मसार हुई है और रात वैसी ही काली थी 31 दिसंबर की रात, जब स्कूटी पे चलती हुई अकेली लड़की को सोहदों ने पहले टक्कर मारी और फिर उसे घसीटते रहे, घसीटते रहे, उसके बॉडी को छत बिछत कर दिया, यहाँ तक कि पहचानना मुश्किल हो गया। आखिरकार ये हो क्या रहा है? निर्भया के बाद कानून बना था और समाज ने भी अपनी जिम्मेदारी ली थी, लेकिन न तो कानून काम कर रहा है और न ही समाज। नए साल के जश्न में डूबे पांच सोहदों ने एक लड़की को कार से चार किलोमीटर तक घसीटा। इससे लड़की की दर्दनाक मौत हो गई। शनिवार रविवार की दरमियानी रात लड़की स्कूटी से घर जा रही थी। घटना कंझावला की है। इस मामले में पुलिस ने जो एफआईआर दर्ज की है और आरोपियों का कबूलनामा सामने आया है, उसके मुताबिक उन्होंने स्वीकार किया है कि वो नशे में थे। जब उन्होंने देखा कि कार में लड़की फंसी है तो डर करके भाग रहे थे। एफआईआर में हादसे का समय 2 एएम दर्ज है। एफआईआर में कहा गया है कि किशन विहार पोस्ट पर एक बजकर के बावन मिनट पर स्कूटी दिखाई दी और उसके बाद एक बज के अंठावन मिनट पर कार नजर आई। अभियुक्तों को पता था कि उन्होंने स्कूटी सवार लड़की को टक्कर मार दी है। इसके बाद उन्होंने मौके से भागने की कोशिश की, रुक करके लड़की को निकालने और अस्पताल पहुंचाने की नहीं। हादसे की सूचना के बाद जब पुलिस पहुंची तो वहां दुर्घटनाग्रस्त स्कूटी मिली। स्कूटी फ्रंट राइट साइड में डैमेज थी। मौके पर किसी के घायल होने के बारे में कोई जानकारी नहीं थी और नहीं पुलिस को कोई चश्मदीद मिल रहा था, जबकि चश्मदीद चिल्ला चिल्ला करके फ़ोन कर रहे थे। पुलिसकर्मियों को जो पोस्ट पे मिल रहे थे उन्हें बता रहे थे कि ऐसा दर्दनाक हादसा उन्होंने अपनी आंखों से देखी है। पूरा केस कुछ इस तरीके से खुला कि पुलिस टीम कार के रजिस्टर्ड ओनर लोकेश पुत्र सुरेश के यहाँ पहुंची। इस पर लोकेश ने पुलिस को बताया कि कार उसके जीजा आशुतोष पुत्र शंभू दयाल के पास है। इसके बाद पुलिस ने आशुतोष से बात की तो पता चला कि कार को उसके दोस्त दीपक खन्ना पुत्र राजेश खन्ना और अमित खन्ना पुत्र राजकुमार खन्ना 31 दिसंबर की शाम करीब सात बजे लेकर के गए थे। इसके बाद दीपक और अमित कार को सुबह करीब पाँच बजे एक्सीडेंटल हालत में खड़ी कर चले गए थे।
अमित और दीपक ने पुलिस के सामने बताया है कि वो नशे में थे। दिल्ली के कृष्ण विहार इलाके में स्कूटी सवार लड़की का एक्सीडेंट कर दिया था। इसके बाद डर कर कंझावला की तरफ भागे। दीपक ने पुलिस को बताया कि वह कार चला रहा था। मनोज पुत्र सुंदरलाल उसके साइड वाली सीट पर आगे बैठा था। वहीं पीछे की सीट पर मिथुन पुत्र शिव कुमार, कृष्ण पुत्र काशीनाथ, मनोज मित्तल और अमित बैठे थे। आरोपियों ने कबूला है कि रास्ते में जब कृष्ण विहार में शनि बाजार रोड पर स्कूटी सवार लड़की का एक्सीडेंट हो गया, इससे लड़की गिर गई थी। इसके बाद वो डर गए थे और उसे हॉस्पिटल पहुंचाने की बजाय भागे जा रहे थे भागे जा रहे थे क्योंकि उनकी अकल काम नहीं कर रही। असमय मारी गई इस लड़की के परिवार की दर्द भरी दास्तां सुन करके किसी का कलेजा फटने लगेगा। परिवार में माँ और चार बहनें, दो भाई हैं। वही एक कमाने वाली थी। लड़की का परिवार अमन बिहार का रहने वाला है। दो छोटे भाइयों में से एक नौ साल का और दूसरा तेरह साल का है। लड़की के पिता की पहले ही मौत हो चुकी है, एक बहन की शादी हो चुकी। लड़की के परिजनों का रो रो करके बुरा हाल है। पुलिस बिना पोस्टमार्टम रिपोर्ट आए एक्सीडेंट साबित करने में लगी रही और परिजनों का कहना है कि इसकी सीबीआई जांच होनी चाहिए, जरूर इसमें कोई ना कोई फाउल प्ले है। अब देखते हैं कि पोस्टमार्टम हो गया है, क्या रिपोर्ट आती है, उसके बाद ही केस का पता चलेगा कि ये कौन सा टर्न लेता है। रहिए न बेखबर, देखते रहिए इन खबर। Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।